तो Jalore में कोरोना का खौफ भी देखने को मिल रहा है। कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए चिकित्सा विभाग ने छह सौ सत्तावन सैंपल जांच के लिए भेजे थे, जिनमें से 609 की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है, नेगेटिव आ चुकी है और वहीं 17 लाख से ज्यादा लोगों की स्क्रीनिंग भी की जा चुकी है। दूसरी तरफ अन्य राज्यों में फंसे प्रवासियों का यहां आने का सिलसिला भी लगातार जारी है। वहीं गुजरात राजस्थान बॉर्डर पर मौजूद जो स्थितियां हैं, मौजूदा जो हालात हैं, उनका जायजा लेते हुए पुलिसकर्मियों से बात की है हमारे सहयोगी लूणाराम दर्जी ने।
देश और प्रदेश में कोरोना को लेकर खौफ जारी है। देश में कोरोना के मरीजों की संख्या भी तेजी से बढ़ती जा रही है। ऐसे में जो अलग अलग राज्यों में फंसे हुए प्रवासी लोग हैं वो भी अब Jalore में आना शुरू हो चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे ये गुजरात का Rajasthan का जो बॉर्डर है वहाँ से लगातार प्रवासियों का आना शुरू हो चुका है और प्रवासियों के जो वाहन हैं वो निजी वाहन लगातार लंबी कतारें लगी हुई है और अब बड़ी संख्या में प्रवासी जो Jalore जिले के हैं जो अलग अलग राज्यों में फंसे हुए थे लॉकडाउन के अंदर, उनको अब परमिशन मिलने लगी है और वो ई पास के जरिए यहाँ पर आ रहे हैं। यहाँ पर पूरी प्रशासन के साथ साथ में पुलिस तैनात है, पुलिस पूरी तरह अलर्ट पर है और एक एक को वन बाई वन हर वाहन को चेकअप के बाद ही आगे बढ़ने दिया जा रहा है और सब गाड़ियों को दूर दूर पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए खड़ा करवाया जाता है ताकि कोई कोरोना से बचाव हो सके और कोरोना को हराया जा सके, जिसको लेकर ये तमाम जियोदत हो रही है। मेरे साथ पुलिसकर्मी मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करते हैं। जो प्रवासी आ रहे हैं वो कितनी संख्या में आ रहे हैं, रोज़ की कितने वाहन आने शुरू हो गए हैं और कैसी सोशल डिस्टेंसिंग और तमाम जो नियम का पालन होना चाहिए कैसे हो रहा है?
सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो रहा है और जो भी गुजरात से प्रवासी लोग आ रहे हैं Rajasthan के, उनको वन बाई वन बाई भेज रहे हैं और जो भी गाड़ी आ रही है जहाँ चेकिंग हो रही है उस जगह सबको वहाँ उतारते हैं वन बाई वन बाई और लाइन लगा के और चेकअप करवाते हैं। पूरी तरह जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसका ध्यान रखा जा रहा है और हम भी हमारी दूरी बना के रखते हैं इन लोगों से और सैनिटाइज बार बार कर रहे हैं हर घंटे में, आधा घंटे में, जो भी
ये जितने भी प्रवासी आ रहे हैं सबके पास अनुमति वाले ही आ रहे हैं?
हाँ, जो भी प्रवासी लोग आ रहे हैं गाड़ी सबके पास में परमिशन है।
सबने ई पास के जरिए जो गवर्नमेंट ने शुरू की है सुविधा, उसके जरिए ई पास लेकर ही प्रवासी यहाँ आ रहे हैं। ये Rajasthan और गुजरात का बॉर्डर है जहाँ पर बाकायदा चेक पोस्ट स्थापित है और यहाँ पर पुलिसकर्मी अलर्ट पर हैं और पूरी चेकअप के बाद ही आगे बढ़ने दिए जा रहे हैं। कैमरामैन विष्णु के साथ Lunaram, first India news, Jalore.